जय हिंद दोस्तों। आज हम जानेंगे कि कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोग अपना वेट बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ अपने बॉडी को हेल्दी दिखाने के लिए दो ड्रग, जिसमें एक डेक्सामेथासोन और साथ ही साथ जो दूसरा आता है वो आपको सिप्रोहेपाटिडिन, मतलब डेक्सोना और practin टेबलेट को साथ में खाते हुए आपने देखा होगा। तो आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि यह जो डेक्सोना के साथ जो practin टेबलेट खाई जाती है यह कितना सेफ़ है और अगर वाकई में इससे वज़न बढ़ता है या फिर व्यक्ति हेल्दी दिखता है तो इसे कितने लंबे समय तक प्रयोग में लिया जाएगा तो व्यक्ति को मतलब व्यक्ति के शरीर में बेहतरीन रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। और इसके अलावा हम सीखेंगे दोस्तों कि यह जो टेबलेट है इसको लेने के दौरान क्या कुछ प्रिकॉशंस रखनी है हमें और साथ ही साथ क्या कुछ व्यक्ति के बॉडी पे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकता है। तो आज हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों जैसा कि इसमें एक आपका practin टेबलेट है जिसकी जो मूल नेम है वो आपको सिप्रोहेपाटिडिन है और सिप्रोहेपाटिडिन आपका एक एंटी हिस्टामाइन क्लास की दवा है और साथ साथ यह हंग्री स्टिमुलेशन का काम करता है। तो अगर हम बात करते हैं तो सिप्रोहेपाटिडिन के बारे में और डेक्सोना टेबलेट के बारे में हमने पार्टिकुलर वीडियो बना रखा है। यदि आप पार्टिकुलर इस दोनों टेबलेट के बारे में सीखना चाहते हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट से सीख सकते हैं। जब कोई व्यक्ति यह practin टेबलेट खाना शुरू करता है और तो साथ के साथ जो डेक्सोना टेबलेट है, डेक्सामेथासोन है, उसे जब प्रयोग में लेना शुरू करता है तो व्यक्ति का जो हंग्री स्टिमुलेशन है, मतलब व्यक्ति की जो भूख लगने की क्षमता है वह अधिक हो जाती है, जिस वजह से व्यक्ति को अधिक से अधिक खान पान के पे ध्यान देना पड़ता है। साथ साथ व्यक्ति का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वह हमेशा यूँ रहता है कि उसे फूड की नीड है, तो व्यक्ति को मतलब खाने की एक टाइप से हम कह सकते हैं कि लत लगती है, जिस वजह से व्यक्ति के कंडीशंस में सुधार देखा जाता है। और दोस्तों यह जो डेक्सोना और practin टेबलेट है, यह डेक्सोना आपका एक स्टेरॉयडल टेबलेट है, तो स्टेरॉयडल टेबलेट के इफेक्ट आपको ज़्यादातर लोगों को तो पता ही होगा। तो व्यक्ति के मतलब बॉडी में जो है फूलापन सा थोड़ा सा आ जाता है और साथ ही साथ जब व्यक्ति का हंगरी स्टिमुलेशन बढ़ता है, व्यक्ति का फूड इंटेक बढ़ता है, तो व्यक्ति के बॉडी में कुछ ना कुछ ग्रोथ देखना शुरू हो जाता है। अब हम जानते हैं दोस्तों कि यह जो दोनों टेबलेट है इसको साथ में लेना तो सही है, बट कितने लंबे समय तक अगर हम प्रयोग में लेते हैं तो हमको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो कई बार लोग गलती से करते हैं कि इसे 10 दिन 15 दिन प्रयोग में लेते हैं, उसके बाद लेना छोड़ देते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप इस टेबलेट को लेना प्रयोग में लेते हैं तो दोनों टेबलेट को एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम आप प्रयोग में लेना शुरू कर सकते हैं और इसे कम से कम 3 से 4 महीने तक कंटिन्यू रखें। और उसके बाद जब भी आप इसे छोड़ना चाहते हैं तो इसकी डोज को आप कम करके शुरू कर दे लेना।
तो मतलब अगर आप सुबह शाम ले रहे थे इस टेबलेट को तो अब सुबह का डोज आप छोड़ सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ रात में इसको प्रयोग में लेना करें। और ऐसे आप 10 दिन 15 दिन ले, उसके बाद 1-2 दिन का गैप रखें, फिर इसे प्रयोग में ले, फिर गैप रखें, फिर प्रयोग में ले। तो ऐसे धीरे धीरे इसके डोज को कम करके आप 3 से 4 महीने तक बिल्कुल प्रयोग में लें और उसके बाद छोड़ सकते हैं। तो आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा और साथ ही साथ आपके बॉडी वेट में, भूख की कंडीशंस में और बॉडी के ग्रोथ में भी बेहतरीन रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा। अब जानते हैं कि जब इस दोनों टेबलेट को साथ में प्रयोग में लेते हैं तो क्या कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखा जाता है। तो वैसे इसके ज़्यादातर तो साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखे गए हैं, बट फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा, जिसमें व्यक्ति को उल्टी दस्त जैसी समस्या हो जाती है कई बार, और साथ ही साथ व्यक्ति को नींद टाइप में फील आता है, व्यक्ति सुस्त सुस्त सा रह सकता है, मतलब व्यक्ति को लेजीनेस की समस्या हो सकती है। और कुछ केसेज में व्यक्ति को स्लीपनेस, मतलब व्यक्ति को बहुत ज़्यादा नींद आ सकता है, और समटाइम्स व्यक्ति के सर में दर्द वगैरह भी हो सकता है। तो ये सब इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं। बट इससे घबराने की बात नहीं है। साइड इफ़ेक्ट्स आपको 5 से 7 दिनों में खुद ब खुद नॉर्मल हो जाते हैं या खुद ब खुद मतलब गायब हो जाते हैं। तो इसलिए आप इससे घबराएं नहीं। और हाँ, अगर इसके अलावा कोई सीवियर साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। और इसके अलावा वीडियो के लास्ट में अगर हम इसके सेफ्टी एडवाइस और प्रिकॉशंस की बात करें तो प्रिकॉशंस में मैं यही बताऊंगा कि आप इसका प्रयोग कभी भी बच्चों के लिए जो 5 साल से कम की उम्र के बच्चे हैं उसको आप प्रयोग में ना दें, या सिर्फ और सिर्फ एडल्ट ग्रुप के लिए सेफ है। साथ साथ प्रेगनेंसी के लिए और जो बुजुर्ग व्यक्ति है जो या फिर किसी और टाइप का इलनेस है, आपको बीमारी है, तब भी आप इस टेबलेट को प्रयोग में ना लें। सिर्फ और सिर्फ एक हेल्दी व्यक्ति के लिए और यंग व्यक्ति जो है उसके लिए ही यह प्रयोग में लिया जा सकता है। तो I hope दोस्तों मैंने कुछ अच्छी जानकारी दिया हो आपको इस practin और डेक्सोना टेबलेट के बारे में। तो मिलता हूँ अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।